Hello Friends, Welcome to Shivanj Pharmacy, Your Pharmacy. आज की वीडियो में जानेंगे, पेंकिलर इंजेक्शन के बारे में, वह इंजेक्शन जो दर्द होने पर दिये जाते हैं, उन सभी इंजेक्शन के बारे में, सभी इंजेक्शन की डोज, उनके यूज, किस क्लास की दबा है, सारा कुछ जानेंगे, चलिए वीडियो कर लेते शुरू हमारे चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, हमारी लिस्ट का पहला इंजेक्शन है, डाइकलोफिनेक इंजेक्शन, इसका जो पॉपुलर ब्रांड नेम है, इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है, इसकी जो डोज होगी, 75 से 150 मिली ग्राम दिन में एक बार दिया जा सकता है, दूसरा इंजेक्शन है आईबोप्रोफेन इंजेक्शन, ये नॉन स्टेरोइडल अंटी इंफ्लामेटरी ड्रग, NSAID, क्लास की दबा है, इसका यूज जोड़ों के दरड में, हड़ियों के दरड में, मानस्पेशियों के दरड में, बॉडी के किसी भी हिस्से में दरड हो, और दरड के साथ साथ यह इंजेक्शन फीवर को भी ठीक करता है, किसी पेशिंट को दर्द, बुखार दोनों कंडीशन हो, तो इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है इसकी डोज 12 वर्ष से अधिक उम्रवालों को 400-800 मिली ग्रम दिन में जरूरत के हिसाब से 1-2 बार भी दिया जा सकता है बच्चों में इसकी डोज, बॉडी वेट के हिसाब से 20 मिली ग्राम पर केजी होती है जो तीसरे नमबर पर इंजेक्शन है, पेरासितामॉल इंजेक्शन ये, अनलजीजिक, अंटिपायरेटिक क्लास की दबा है इसका यूज हर्डियों के दर्ड, जोडों के दर्ड में, मानस्पेशियों के दर्ड में, बॉडी दर्ड के साथ-साथ बुखार यानी फीवर को ठीक करने में भी किया जाता है इसकी जो डोज होगी, 10-15 मिली ग्राम पर केजी होती है, इसे दिन में 2-3 बार भी दिया जा सकता है फोथ नंबर पर जो है, केटोरोलक इंजेक्शन, इसका जो पॉपुलर ब्रांड नेम है, केटोरोल इंजेक्शन, ये, NSAID Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drug क्लास की दबा है, इसका यूज, सीवर वा मॉडरेट पेन में, कह सकते हैं तेज दर्द वा असहनियत दर्द में किया जाता है और नातों में तेज दर्द हो, तो डॉक्टर इसका ज्यादातर यूज करते है इसकी जो डोज होगी, 12 वर्ष से अधे कुम्र वाले लोगों के लिए, 90 mg पर दे होती है नेक्स्ट जो इंजेक्शन है, पिरोक्सिकम इंजेक्शन, ये, NSAID Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drug क्लास की दबा है इसका यूज हर्डियों के दर्द में, जोडों के दर्द में, मानस्पेशियों के दर्द या शरीर के किसी भी हिस्से में दर्द हो तो, इस इंजेक्शन का यूज कर सकते है इसकी जो डोज होगी कम से कम 20 mg अधिक तम 40 mg दिन में एक या जरूरत अनुशार दो बार दिया जा सकता है हमारा जो लास्ट इंजेक्शन है, Tramadol Injection, इसका जो पॉपुलर ब्रांड नेम है, Cantramal Injection, ये, Opiate Narcotic Analgesic Class की दबा है इसका यूज तेज दर्द, असहनिय दर्द, हो एक्सिडेंटल पेन, हो या सरजरी के कारण होने वाले पेन में, वशरीर के किसी भी हिस्से में दर्द हो, तो इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है यह powerful pain killer injection है, इसकी जो डोज होगी, 50-100 mg दिन में एक या जरूरत अनुसार दो बार भी दिया जा सकता है अब जान लेते हैं इन सभी injection के side effect के बारे में, जैसे जी में चलाना, उल्टी आना, पेट में थोड़ा बहुत दर्द, वहलका हलका सिर दर्द तो ये थे कुछ pain killer injections जिनके बारे में हमने जाना, ऐसे ही दवाए और medicine से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, thanks for watching this video